हेलो गाइस, स्वागत है आपका CITIZEN Z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 2023 में बनी और 2024 में रिलीज हुई found footage type horror film Late Night with the Devil का ब्रेकडाउन, जिसके राइटर डायरेक्टर हैं कार्नस ब्रदर्स कॉलिन और कैमरॉन। ये को प्रोडक्शन है यूएस, यूएई और ऑस्ट्रेलिया की। इसे काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है क्योंकि ये टिपिकल हॉरर मूवी से एकदम अलग है। इसकी रियल लाइफ सिमिलैरिटीज और इससे जुड़े जो भी अनसुने फैक्ट्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा आखिर में। और इसकी एंडिंग को लेकर पूरी दुनिया परेशान है, उसे भी मैं विस्तार से Decode करने वाला हूं जो कोई नहीं कर पाया। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में मूवी स्टार्ट होती है हमें ये दिखाते हुए कि 1970s में अमेरिका के अंदर कितना केओटिक माहौल था। हर जगह वायलेंस थी, सीरियल किलर्स पकड़े जा रहे थे, नए नए सैटेनिक कल्ट्स बन रहे थे, चारों तरफ पूरा नेगेटिव माहौल था। इसी अनरेस्ट के बीच जनता को थोड़ा कंफर्ट देने के लिए 4 अप्रैल 1971 को स्टार्ट हुआ था एक late night talk show Night Owls, जिसका होस्ट था जैक डेलरॉय, जो इससे पहले एक पॉपुलर रेडियो अनाउंसर था। टीवी पर उसने डेब्यू किया और आते ही टक्कर देनी चाहिए सबसे पॉपुलर शो को, the Tonight Show starring Johnny Carson, जो कि एक रियल शो था। Night Owls with Jack Delroy एक फिक्शनल शो है इस मूवी में। धीरे धीरे जैक का शो भी पॉपुलर होने लगा, जनता उसे पसंद कर रही थी। तो अगले साल नवंबर 1972 में जैक ने यूबीसी चैनल के ओनर वॉकर बेडफोर्ड के साथ पांच साल की डील साइन कर ली। इसी डील के बीच हम सुन पाते हैं कि एक रिपोर्टर ने जैक से पूछा कि यहाँ तक आने के लिए तुम्हें क्या सेक्रीफाइस करना पड़ा। जैक ने तो कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन आगे एक न्यूज़पेपर कटिंग दिखाई गई जिसमें शायद जवाब छुपा है। इसमें लिखा है कि यूबीसी चैनल का जो पिछला लेट नाइट होस्ट था डेस लेन, उसकी अचानक से डेथ हो गई एलिवेटर एक्सीडेंट में। चैनल पहले से स्ट्रगल कर रहा था, पर अब ये नई ऊंचाइयों पर जा रहा है जैक के शो की वजह से। जैक के शो की कंपैरिजन जॉनी के शो के साथ होने लगी। देखते देखते जैक बहुत ज्यादा फेमस हो गया, कोई भी सेलिब्रिटी उसकी टक्कर में नहीं था। अरे कपिल शर्मा किसने बोला? जैक के लिए सब कुछ थी उसकी वाइफ मैडलिन, एक स्टेज एक्ट्रेस। वो दोनों सबसे हैप्पी और आइडियल कपल बन चुके थे, लेकिन मैडलिन के अलावा जैक किसी और से भी जुड़ा हुआ था। द ग्रोव, कैलिफोर्निया के जंगलों में मौजूद एक मैन ओनली क्लब जिसके मेंबर्स है सबसे एलीट और पावरफुल लोग, जैसे बिजनेसमैन, एक्टर्स, पॉलिटिशियंस, यानी देश को रन करने वाले। ये रेफरेंस है रियल ग्रुप बोहेमियन ग्रोव का। जैक इस ग्रुप से जुड़ा है। इसके रूमर्स तभी से आ रहे हैं जब वो रेडियो में काम करता था, और ऐसे भी रूमर्स हैं कि इस ग्रुप में अजीब तरह के रिचुअल्स किए जाते हैं पावर के लिए, करियर बनाने और बिगाड़ने के लिए। तो उस न्यूज़पेपर कटिंग ने पूरी तरह सेंस बना दी। रेडियो होस्ट से इतना बड़ा सेलिब्रिटी बन गया एक साल में, कुछ तो बात है।
खैर, शो चलता रहा और ऐसे ही चार सीजन्स बीत गए, लेकिन जॉनी के शो को बीट नहीं कर पाया। हर फ़ील्ड में एक ही राजा होता है और दुनिया सिर्फ़ राजा को ही याद रखती है। जैक ये बात जानता था और वो ये भी जानता था कि उसका डाउनफॉल शुरू हो चुका है। फिर 1976 में जैक की दुनिया पूरी तरह हिल गई जब पता चला कि मेडलिन को लंग कैंसर है, जबकि मेडलिन एक नॉन स्मोकर है। उसने आज तक सिगरेट को छुआ तक नहीं। मेडलिन के पास टाइम काफ़ी कम बचा था तो आखिरकार वो जैक के शो पर आ गई, पहली और आखिरी बार। शो पे उसने सब कुछ बताया कि कैसे वो जैक से पहली बार मिली थी, कैसे बात आगे बढ़ी वो सब। और वो एपिसोड नाइट आउल्स का सबसे ज़्यादा रेटिंग वाला एपिसोड बन गया, क्योंकि दो हफ़्ते बाद ही मेडलिन की डेथ हो गई। फिर भी जॉनी के शो की रेटिंग्स को बीट नहीं कर पाया। उस एपिसोड में जैक और मेडलिन के बीच एक अजीब सा तनाव दिखाई दे रहा था। मेडलिन के जाने के बाद जैक अकेला पड़ जाएगा शायद इसलिए। खैर, मेडलिन की मौत के बाद जैक शो को छोड़कर अचानक से गायब हो गया। किसी को पता ही नहीं था कि वो गया कहाँ। फिर एक महीने बाद अचानक से यूबीसी ने अनाउंस किया कि जैक वापस आ चुका है और इस कवर पे नीचे देखो क्या लिखा है। UBC movie of the week hail Abraxas. ये ध्यान रखना। जैक की वापसी हो गई, लेकिन शो का डाउनफॉल नहीं रुका। जॉनी के शो को टक्कर देना तो दूर की बात, उसके आसपास भी नहीं बचा। रेटिंग्स के मामले में जॉनी का शो था तीसरे नंबर पर और जैक का शो थर्टी नाइन्थ पर। इसी लिस्ट में अगर आप देखो तो जैक के शो से कहीं ज़्यादा ऊपर है UBC movie of the week ninth number पर। यानी शो से ज़्यादा जनता वो मूवी देख रही है और मूवी कौन सी है? हेल एब्रेक्सस। शो लगातार गिरता ही जा रहा था तो जैक और उसके प्रोड्यूसर लियो फिस्क ने एक नया प्लान बनाया। ऐसे गेस्ट को बुलाना शुरू किया जो कंट्रोवर्सी करे और शो को थोड़ी हाइप मिले, और ये प्लान भी बेकार साबित हुआ। अब तो उल्टी गिनती शुरू हो चुकी थी। हर कोई इसी वेट में था कि कब ये शो बंद होगा। ऊपर से जैक का वो पांच साल वाला कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म होने वाला है, जिसके बाद चैनल इसे पक्का निकाल देगा। बस फिर इसका करियर खत्म। जो सपना देखा था वो पूरा नहीं हो पाएगा। जैक के पास एक आखिरी चांस था तो 31 अक्टूबर 1977 को, यानी हैलोवीन की रात, उसने ऑकल्ट थीम वाला स्पेशल एपिसोड प्लान किया, जिससे उम्मीद थी कि शो की रेटिंग्स आसमान छू जाएंगी। और वही एपिसोड हम देखने वाले हैं, यानी वही पूरी मूवी है। उस रात लाइव टीवी पर जो कुछ देखकर जनता दहल गई थी वो सब हम देखेंगे और साथ में बिहाइंड द सीन फुटेज भी देखेंगे जो कुछ सेट पर चल रहा था। ये टेप अभी अभी मिली है और इसे नाम दिया गया है late night with the devil. Episode start होता है और हमें बताया जाता है कि शो पर कौन कौन आएगा। Psychic Christo, former magician Carmichael Haig, parapsychologist doctor June, June की सब्जेक्ट लिली जिसके ऊपर जून ने किताब लिखी है कन्वर्सेशंस विद द डेविल। सबसे लास्ट में आएगी सिंगर क्लियो जेम्स और फिर आखिर में होगी हैलोवीन कॉस्ट्यूम परेड। जैक ने भी स्पेशल एंट्री ली अपने को होस्ट गस को डराने के लिए। फिर एक दो जोक्स मारे, जिसके बाद बुलाया गया सबसे पहले गेस्ट क्रिस्टो को। ये एक साइकिक है और कोल्ड रीडिंग्स करता है, यानी आत्माओं की बात कराता है उनकी फैमिली से। ये बीच का मीडियम बनता है, आत्मा से सुनकर फैमिली को सुनाता है। और आज की रात तो वैसे भी स्पेशल है क्योंकि हैलोवीन है। क्रिस्टो बताता है कि हैलोवीन की रात में दूसरी दुनिया के दरवाजे खुल जाते हैं। जो कोई अभी हाल ही में मरा था उसकी आत्मा के पास ये रात आखिरी मौका होती है किसी भी अधूरे काम को पूरा करने का। और ये सुनते ही जैक एकदम सीरियस हो गया।
उसकी शक्ल देखने लायक थी। क्रिस्टो बताता है कि इसलिए तो हैलोवीन मास्क पहने जाते हैं गुस्सैल आत्माओं से छुपने के लिए। फिर जैक पूछता है कि जब तुझे हर टाइम आत्माओं की आवाजें सुनाई देती है तो तू सोता कैसे है? क्रिस्टो बताता है कि मेरा दिमाग किसी रेडियो की तरह है जो फ्रिक्वेंसीज को कैच करता है और जब मुझे कैच नहीं करनी होती तो मैं उसे ऑफ कर देता हूँ। सिंपल। वो अपनी रीडिंग स्टार्ट करता है तो उसे नाम सुनाई देता है पीटरसन। ऑडियंस में से बैरी नाम के आदमी ने वो नाम पहचान लिया, पर पीटरसन नहीं पीटरमैन। वो कहता है कि पीटरमैन मेरी वाइफ का मेडन नाम था। क्रिस्टो कहता है कि तुम्हारी वाइफ हमारे साथ इसी रूम में मौजूद है। तो बैरी कहता है कि वो तो पांच साल पहले मेरे पड़ोसी के साथ भाग गई थी। यहाँ पर भारी कॉमेडी हो गई और क्रिस्टो की रीडिंग फेल हो गई। पर खास बात यह है कि बैरी के साथ में स्केलेटन कॉस्ट्यूम पहने कोई बैठा है एकदम सीधा। जैक ने उससे बातें की पर उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। क्या ये भी गुस्साल आत्मा से बच रहा है? एक ये है और एक इसके नीचे बैठा है डेविल। खैर क्रिस्टो ने सेकंड रीडिंग स्टार्ट की और इस बार उसे नाम सुनाई दिया एडवर्ड। वो सीधा सामने बैठी माँ बेटी के पास पहुंच गया और माँ बताती है कि एडवर्ड नहीं, मेरे बेटे का नाम था एडमंड। पांच साल पहले एडमंड ने खुद अपनी जान ली थी, लेकिन आज तक पता नहीं चल पाया क्यों। फिर क्रिस्टो को सुनाई दिया पापा। माँ बताती है कि पापा एडमंड के टैडी का नाम था। बस यहाँ पर एक इमोशनल मोमेंट बन गया, खूब तालियां बजी और क्रिस्टो का सेशन सफल हो गया। अब ब्रेक का टाइम हो चुका था, लेकिन तभी अचानक क्रिस्टो को कुछ होने लगा। कोई आत्मा उसके दिमाग पर हावी हो रही थी और नाम वो बता रही थी मिनी। जैसे ही ये सब शुरू हुआ हम कैमरा में एक ग्लिच देख पाए। जैक ने सबसे पूछा कोई मिनी को जानता है क्या, पर कोई नहीं जानता था। वो स्पिरिट इतनी ज्यादा पावरफुल थी कि क्रिस्टो का दिमाग फट रहा था, यहाँ तक कि उसकी आंखें भी टर्न हो गई और अब चाहकर भी ये अपने दिमाग को ऑफ नहीं कर पा रहा। मिनी को एक ऐसे अनमेरिड आदमी से बात करनी थी जिसके हाथ में वेडिंग रिंग है, लेकिन ऑडियंस में ऐसा कोई नहीं था। अचानक लाइट्स में कुछ गड़बड़ हुई और फिर कैमरा में दोबारा ग्लिच दिखी, जिसके बाद सब नॉर्मल हो गया। आत्मा चली गई। वेडिंग रिंग पहना अनमेरिड आदमी किसी को दिखा नहीं, जबकि हमारे सामने ही है जैक। कुछ तो ये अवॉइड कर रहा है। फिर ब्रेक लिया गया और जो भी आप ब्लैक एंड व्हाइट फुटेज देखोगे वो होगा बिहाइंड द सीन्स, ब्रेक के बीच में जो हुआ। ये सब देखकर गस घबरा चुका था, पर जैक ने उससे बात ही नहीं की। क्रिस्टो की हालत भी बिगड़ रही थी, उसके नाक से खून आ रहा था, पर किसी को कोई फर्क नहीं पड़ा। शो का प्रोड्यूसर लियो जैक को बैक स्टेज लेकर जाता है और बताता है कि बैरी एक पेड आर्टिस्ट है, उसे थोड़ी कॉमेडी करने के लिए बैठाया गया, पर जो माँ बेटी है उनके बारे में कुछ नहीं बताया। फिर ब्रेक खत्म होता है तो बुलाया जाता है अगले गेस्ट कारमाइकल हे को। ये पहले एक मैजिशियन था लेकिन अब स्केप्टिक बन चुका है, यानी जो कोई भी सुपरनैचुरल पावर्स होने का दावा करता है ये उसे एक्सपोज करता है और इसे बुलाया भी इसलिए गया है ताकि ये क्रिस्टो को अपना टारगेट बना सके। पैरानॉर्मल चीजों में ये बिलीव नहीं करता, यानी आत्मा भूत वगैरह में। ये तो एमिटीविल हाउस में भी गया था, वो भी एड और लॉरेन वॉरेन को इनवाइट करके, पर वो आए ही नहीं थे, कहीं एक्सपोज ना हो जाए। ये तो चाहता है कि कोई इसे गलत साबित कर दे और एक लाख डॉलर्स का चेक ले जाए, पर अभी तक कोई नहीं कर पाया। वो क्रिस्टो की रीडिंग्स को भी फेक बता रहा था, तो क्रिस्टो उसके मुंह पे पानी फेंक कर वहां से जाने लगा। तब जैक बताता है कि क्रिस्टो की आखिरी रीडिंग एकदम सटीक थी और मेरे ही लिए थी। जो नाम इसने लिया था मिनी, वो मैडलिन का प्राइवेट निकनेम था, जो कि जैक के अलावा और कोई नहीं जानता। तो रीडिंग फेक हो ही नहीं सकती, इसी के हाथ में वेडिंग रिंग है और ये अनमेरिड भी है। ये सुनकर हेक बोलता है कि मैडलिन की आत्मा को दोबारा बुलाकर दिखा और पांच लाख ले जा। और तभी अचानक क्रिस्टो गिर पड़ा। ऑडियंस थोड़ी परेशान हो गई, लेकिन अभी और ज्यादा परेशान होना बाकी था क्योंकि उसने ढेर सारा ब्लैक लिक्विड उगलना शुरू कर दिया जो कि कहीं से भी नॉर्मल नहीं था। इसके चलते जल्दबाजी में ब्रेक लेना पड़ा। लिक्विड उसने दो जगह उगला, एक तो हेक के ऊपर और एक कैमरा के ऊपर। उसे जल्दी से हॉस्पिटल ले जाया गया और साथ ही साथ ऑडियंस को बहलाया गया कहीं वो पैनिक न कर जाए। और हेक को ये भी ड्रामा लग रहा था। उसे लगता है कि जैक ये सब जानबूझ के कर रहा है शो की रेटिंग्स को बढ़ाने के लिए। वो इसके सीक्रेट ग्रुप के बारे में भी जानता है और उसकी भी छानबीन करना चाहता है। ब्रेक खत्म होने से पहले जैक डॉक्टर जून के साथ बात करना चाह रहा था, लेकिन नहीं कर पाया। लाइव शो है, टाइम के हिसाब से चलना पड़ता है। और इससे हमें एक ऑब्वियस सा हिंट मिल गया कि जून के साथ इसका चक्कर चल रहा है, तभी तो इसने जून को बुलाया है उसकी बुक को प्रमोट करने के लिए। क्या पता कल शो बचे या ना बचे। ब्रेक खत्म होने पर डॉक्टर जून और उसकी सब्जेक्ट लिली को बुलाना था, लेकिन उससे पहले दिखाया गया कि लिली जून को मिली कैसे। तो एक आम से एरिया में एक आम सा दिखने वाला घर था, लेकिन अंदर से वो था एक सैटेनिक चर्च जहां पर वर्शिप किया जाता था एब्रैक्सस को। नॉस्टिक्स में एब्रैक्सस को सबसे बड़ा गॉड माना जाता था, पर अब इसे डीमन माना जाता है और राक्षस थोड़ा फेमिलियर भी लग रहा होगा आपको। खैर, एब्रैक्सस का वो पहला चर्च था, उसे बनाया था सैंड और डियाबो ने, जिसका कहना था कि एब्रैक्सस हमें दिखाता है कि ना तो कोई अच्छाई है, ना बुराई और ना ही पापों की मुक्ति, बस हमारी इच्छाएं हैं और कैसे हम उन्हें पूरा करते हैं। कैसे करते हैं? सैक्रिफाइस देकर। डियाबो ने पूरा रिलीजियस कल्ट बनाया जिसका स्लोगन था हेल एब्रैक्सस। वो छोटी बच्चियों को सैक्रिफाइस किया करते थे और इसके लिए पैदा भी उन्हें खुद ही करते थे। कल्ट के अंदर जो लेडीज थी वो बस ब्रीडिंग के लिए थी, वो बच्चे पैदा करती और उन बच्चों को एक डैगर का यूज करके सैक्रिफाइस कर दिया जाता और जो कोई भी ये रिचुअल देख लेता वो अब्रैक्सस के वश में हो जाता। ये काम ऐसे ही चलता रहा। फीमेल्स को किडनैप किया जाता था और हथियार भी खरीदे जा रहे थे। तब जाकर 1974 में एफबीआई का इस पे ध्यान पड़ा। एफबीआई ने रेड मारी तो तीन दिन तक फेस ऑफ चला, पर जब आखिर में कोई रास्ता नहीं बचा तो डियाबो और उसके फॉलोअर्स ने पूरे चर्च समेत खुद को आग लगा ली। ना चर्च बचा और ना कोई फॉलोअर। पर किस्मत से एक दस साल की बच्ची जिंदा बच गई थी, उसका नाम था लिली। लिली की हरकतें थोड़ी अजीब थी, इसलिए डॉक्टर जून से कांटेक्ट किया गया और 1976 में जून ने पहला सेशन रिकॉर्ड किया जिसमें वो लिली के अंदर मौजूद डीमन से बात करना चाह रही थी, पर बात नहीं हो पाई। लिली बेकाबू हो गई। बस लिली के अंदर से किसी और की आवाज सुनाई दी। और यहाँ पर एक और चीज पता चली कि जब डीमन से कांटेक्ट होता है तो पहले टेक्निकल ग्लिच होता है, जैसे क्रिस्टू के केस में भी हमने देखी थी अभी। फिर यहाँ से शुरू हुई थी कन्वर्सेशन विद द डेविल की शुरुआत। ये इंट्रो था बुक का, पर डिटेल्स तो हमने इसमें से भी निकाल ली। वो सैटेनिक चर्च बना कब था? 1971 में। और जैक का शो स्टार्ट कब हुआ था?
1971 में। जून ने लिली के साथ पहला सेशन कब किया? 1976 में। और जैक की वाइफ मेडलिन कब मरी थी? 1976 में। सैटेनिक कल्ट का स्लोगन क्या था? Hail Abraxas. UBC movie of the week का क्या नाम था? हेल अब्रैक्सस। बहुत ही ऑब्वियस डिटेल्स मूवी के अंदर डाली गई हैं, लेकिन ये तभी दिखेंगी जब आप एक से ज्यादा बार इस मूवी को देखोगे, एक बार में नहीं दिखेंगी। और जब दिख जाएंगी तो पूरी कहानी अपने आप पहले समझ जाओगे। अभी दिमाग को शांत रखो। इसके बाद जून और लिली को बुलाया गया। लिली की चाल ढाल काफी अजीब थी, ऐसा लग रहा था जैसे बॉडी को कोई और चला रहा है। सीधा सीधा दिखाया जा रहा है कि इसके अंदर सच में डीमन है, क्योंकि चर्च के अंदर सैक्रिफाइस वाला रिचुअल तो इसने भी देखा ही होगा। और डियाबो ने बताया ही था कि जो कोई उस रिचुअल को देख लेता है वो अब्रैक्सस के वश में हो जाता है। और सवाल यह है कि क्या लिली सच में किस्मत से बची या फिर डियाबो के किसी प्लान के तहत। पूरा कल्ट जल गया पर इसे जिंदा छोड़ दिया किसी मकसद के लिए। उसका बात करने का तरीका भी एकदम अलग था, सामने वाले की बात खत्म भी नहीं होती और वो जवाब दे देती। सबसे ज्यादा अजीब बात यह है कि जब से वो आकर बैठी है ना तो उसने जैक को देखा ना ऑडियंस को, बस कैमरास में देख रही है, यानी घर पे बैठे लोगों की तरफ देख रही है, हमें देख रही है ये। जैक के साथ तो वो ऐसे बातें कर रही थी जैसे पहले से जानती है। वो बोलती है कि शो की चिंता मत करो, जल्दी तुम बहुत ज्यादा फेमस होने वाले हो। यहीं पर जैक ने ब्रेक ले लिया और ब्रेक के टाइम भी वो कैमरास में ही देखती रही। जैक बैक स्टेज जाने लगा तो लिली ने उसे बोला कि क्या मैं सुंदर नहीं लगती जैक, और इस बार उसकी आवाज चेंज थी, ऐसा लग रहा था जैसे मैडलिन बोल रही हो। जून जैक को अकेले में ले जाकर बोलती है कि हमें ये नहीं करना चाहिए, लिली कुछ भी बोले जा रही है, वो कल से तुम्हारा नाम ले रही है, यही मैं बताना चाह रही थी। इससे पहले वो लाइव टीवी पे कुछ उल्टा सीधा बोल दे, हमें ये सेशन खत्म कर देना चाहिए, लेकिन जैक नहीं माना। शो की रेटिंग्स भी तो बढ़ानी है, अभी तो सवाल इसने पूछा ही नहीं। तभी लियो जैक को साइड में ले गया और उसने बताया कि क्रिस्टो मर चुका है हेमरेज की वजह से। ये सुनकर तो जैक भी सुन रह गया, पर शो से ऊपर कुछ भी नहीं। उसने लियो को बोला कि किसी को कुछ बताना मत, स्पेशली गस को, वरना दिक्कत हो जाएगी। फिर ब्रेक खत्म हुआ तो जैक के सवाल शुरू हुए। उसने जून से पूछा कि ये जो डीमन लिली के अंदर है क्या वो अब्रैक्सस है? जून ने बोला नहीं, शायद कोई माइनर डेटी है जो अब्रैक्सस की सेवा करती है। वहां पर चर्च से मिला सामान भी रखा था जिसमें सबसे मेन है वो सैक्रिफाइस वाला डैगर। उसे लेकर हेग जून का मजाक उड़ाने लगा कि जल्दी से अपने टीवी बंद कर लो, इससे पहले अब्रैक्सस तुम्हारी आत्मा ले जाए। फिर वो बताता है कि नॉस्टिक्स के हिसाब से अब्रैक्सस तो एक शोमैन है, उसे ऑडियंस चाहिए। मजिशियंस का सबसे फेवरेट मंत्र उसी के नाम पर तो रखा गया है, एब्राकाडेब्रा। फिर जैक लिली से पूछता है कि जो चीज तुम्हारे अंदर है उसका तुमने एक नाम भी रखा हुआ है, मिस्टर रिगल्स, लेकिन क्यों? लिली बताती है क्योंकि वो रिगल करके मेरे दिमाग में घुस जाता है और ऐसे निकल भी जाता है। कुछ ऐसा ही तो क्रिस्टो के साथ हुआ था। तभी एक इंस्ट्रूमेंट बहुत जोर से बजने लगा और यहाँ कैमरा में फिर से ग्लिच दिखाई दी। उसकी आवाज इतनी तेज थी कि ग्लासेस तक टूट गए। गस उसे बंद करना चाह रहा था तो बिजली के झटके लग रहे थे। तब हेग ने जाकर उसका प्लग निकाला और यहाँ एक बार फिर से कैमरा में ग्लिच हुई। हेग इसका भी रीजन दे रहा था जबकि लिली बोल रही थी कि ये मिस्टर विगल्स ने किया। ये सुनकर जैक बोलता है कि अगर मिस्टर विगल्स यहीं पर हैं तो क्यों ना उनसे बात की जाए। लिली तैयार थी लेकिन जून नहीं थी, बल्कि वो तो इस बात से हैरान थी कि जैक ने ये बात बोल कैसे दी। ऐसा तो कुछ भी तय नहीं हुआ था। जून साफ मना कर रही थी क्योंकि ये डेंजरस साबित हो सकता है, पर जैक भी अड़ा रहा। और जब लिली खुद ही बोल रही है तो जून कौन होती है मना करने वाली। ऊपर से ऑडियंस भी बोलने लगी कि हमें देखना है। इस सब के बीच जून की आवाज दब गई। वो खुद को एकदम बेबस महसूस कर रही थी क्योंकि उसके साथ विश्वासघात हो गया। रेटिंग्स के लालच में जैक ने इसे शो पर बुलाकर फंसा दिया। इसने पहले से सब कुछ प्लान किया हुआ था। और जून फंसी क्यों? लालच की वजह से। ये भी तो किताब प्रमोट करने के लालच में आई थी, वो भी लिली को साथ लेकर, जैसे ये कोई ऑब्जेक्ट है। हालांकि इसके लिए तो सब्जेक्ट है। लाइव टीवी पर तमाशा भी खड़ा नहीं कर सकती क्योंकि फिर रेपुटेशन भी तो जाएगी। और शक्ल एकदम रोने वाली हो चुकी है, पर रो भी नहीं सकती। अब तो डीमन से बात करनी पड़ेगी। पर इससे पहले ब्रेक लिया गया। ब्रेक लेते ही जून ने गाली देकर जैक को बोला कि तूने मेरे साथ धोखा किया, पर सच तो यह है कि दुनिया ऐसी है। जो इमेज जैक ने टीवी पर बनाई है वो बस इमेज है और लोग सोचते हैं कि वो असली जैक है। इसके बाद गस जैक को साइड में लेकर गया और बोला कि मैं जानता हूँ कि क्रिस्टू मर चुका है, ये सब वो डीमन ही कर रहा है ना, इससे पहले और बुरा हो ये सब रोक दो। लेकिन जैक को फर्क नहीं पड़ा। ब्रेक खत्म होने पर जून का सेशन स्टार्ट हुआ। लिली को चेयर से बांधा हुआ था। जून ने बताया कि अगर एंटिटी यहाँ पर मौजूद है तो वो कई तरीकों से खुद को मैनिफेस्ट कर सकती है, और हमारी दुनिया में उसकी एंट्री पॉसिबल है सिर्फ लिली के थ्रू। मैं बस चाबी प्रोवाइड करती हूँ जिससे दरवाजा खुल जाता है। अब जो भी आप देखोगे या सुनोगे वो आपको विचलित कर सकता है, मगर शांत रहना, लिली का ध्यान मेरे ऊपर रहना चाहिए। इसके बाद सेशन स्टार्ट हुआ। जून ने लिली को रिलैक्स करके डीमन को बुला लिया, यानी लिली पीछे चली गई, डीमन आगे आ गया। दरवाजा खोल दिया इसने। उसके आते ही कैमरा में ग्लिच दिखाई दी। लिली के फेस और आवाज में चेंजेस आ चुके थे। अब डीमन बोल रहा था। जून के साथ वो पहले भी बात कर चुका है, लेकिन अकेले में। आसपास इतने सारे लोगों को देखकर वो बेचैन हो रहा था। तो जून कहती है कि हमने तुम्हें बुलाया है तुम्हारा पर्पस जानने के लिए। और पर्पस सुनते ही उसे कौन याद आया? जैक। वो जैक से बोला कि तुमसे दोबारा मिलकर अच्छा लगा। जैक कहता है कि हम तो पहली बार मिल रहे हैं। तो डीमन बोलता है कि बेवकूफ मत बनो, हम पहले मिले थे लंबे पेड़ों के बीच, यानी द ग्रोव में, जिस ग्रुप का ये मेंबर है। डीमन जून की बात नहीं सुन रहा था तो वो लिली को वापस बुलाने लगी, लेकिन वो आई नहीं। डीमन जैक और जून की सारी पोल खोल रहा था, वो भी बड़ी गंदी भाषा में लाइव टीवी पर। उसने रिवील कर दिया कि इन दोनों का अफेयर चल रहा है। जून को गुस्सा आ गया तो उसने डीमन को चांटा मार दिया और तभी लिली बोलने लगी कि तुमने मुझे क्यों मारा। जून उसके पास जा रही थी, पर तभी डीमन ने अपना भयानक चेहरा दिखाया बस एक पल के लिए। जून अपना लॉकेट दिखाकर कोई मंत्र पढ़ने लगी ताकि वो भाग जाए, लेकिन वो तो कैमरा में देखकर हंस रहा था, बल्कि जून के साथ खुद ही मंत्र बोल रहा था। फिर अचानक से जैक की तरफ गर्दन घुमाकर वो बोला कि तुमने ऐसा कैसे होने दिया जैक। और इस बार डीमन नहीं बोल रहा, इस बार आवाज अलग है, मानो मैडलिन बोल रही हो।
तभी सीलिंग में बिजली घूमती हुई दिखाई दी और लिली की चेयर अपने आप हवा में तैरने लगी। फिर अचानक से सब कुछ शांत हो गया। लिली फिर से नॉर्मल हो गई, लेकिन एक चीज मिसिंग है, कैमरा में ग्लिच नहीं हुई। इसका मतलब कि डीमन गया नहीं। जून ने दरवाजा खोला तो था लेकिन बंद नहीं किया। ये सब देखकर और सुनकर जैक दहल चुका था। एक जून को एक्सपोज करना चाह रहा था पर जैक ने ब्रेक ले लिया। तब हम देख पाए कि पूरा क्रू भी सहमा हुआ था। जैक जून को साइड में ले गया तो जून को लगा कि शायद थोड़ी चिंता दिखाएगा, पर वो तो बोल रहा था कि तुम्हें लिली को लेकर दोबारा आना पड़ेगा। ऐसा एपिसोड तो आज तक बना ही नहीं। लिली के स्ट्रैप्स खुल नहीं रहे थे तो जैक ने उसी सैक्रिफाइस वाले डैगर से स्ट्रैप्स को काट कर लिली को फ्री कर दिया, या फिर कहूँ कि डीमन को। उधर लियो गस की सुनने को तैयार नहीं था तो गस ने हेग को बता दिया कि क्रिस्टो मर चुका है। लियो ने आकर जैक को बताया कि यह एपिसोड आज तक का सबसे बड़ा टीवी इवेंट बन चुका है, रेटिंग्स काबू के बाहर हैं, पूरा देश हमें देख रहा है। ये सुनकर जैक पूरा एक्साइटेड हो गया क्योंकि फाइनली ये जॉनी के शो को बीट कर चुका है। और एक चिंता भी है इसके मन में, लास्ट में लिली के अंदर से जो आवाज निकली थी वो मैडलिन के जैसी लग रही थी, तो उसे लेकर ये परेशान है। लियो कहता है कि अगर मैडलिन यहाँ पर होती तो वो यही बोलती कि जा जैक, सबको चित कर दे। फिर ब्रेक खत्म हुआ तो लिली तो कैमरा को ही घूर रही थी। इतना कुछ जनता के सामने हो गया, डीमन की आवाज सुन ली, एक पल के लिए शक्ल देख ली, चेयर हवा में उड़ती देख ली, लेकिन हेग इन सभी चीजों को भी एक्सपोज करने के लिए तैयार था। वो भी एक सिमिलर सेशन करने वाला है गस के साथ। गस कहता है कि मेरा सर तो नहीं घुमा दोगे, तो हेग कहता है कि सबका घुमा दूंगा, देखता जा। उसने अपनी घड़ी दिखाकर हिप्नोसिस चालू किया और हर कोई उस घड़ी को देख रहा था। Gus, studio audience, Jack, June, Lily और घर बैठी जनता भी। गस हिप्नोटाइज हो चुका था और उसे पता भी नहीं। हेग उससे पूछता है कि तुझे वर्म से डर क्यों लगता है? गस बता देता है। फिर हेग कहता है कि वर्म्स इंसान की बॉडी में भी रह सकते हैं। बस ये सुनते ही गस की बॉडी में कुछ होने लगा। उसकी गर्दन से कुछ निकल रहा था। हाथ लगाकर देखा तो पता चला कि वर्म्स थे। फिर घबराहट में उसने अपना पेट चीर दिया तो पेट में से भी ढेर सारे वर्म्स निकल रहे थे। हर कोई हैरान था, बस लिली हंस रही थी। हेग ने चुटकी बजाकर हिप्नोटिज्म खत्म करना चाहा लेकिन खत्म हुआ नहीं। इससे हेग के भी होश उड़ गए क्योंकि सिचुएशन काबू के बाहर हो चुकी थी। गस की आंख फाड़ कर एक बड़ा सा वर्म बाहर आ गया। तब हेग ने बोला, ड्रीमर हेयर अवेक, और ये बोलते ही सब कुछ नॉर्मल हो गया। गस को कुछ याद ही नहीं, पर इन सब ने तो देखा। ये भी समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये हुआ क्या। तब हेग बताता है कि मैंने वही किया जो जून ने किया था। मैंने सबको हिप्नोटाइज करके वो दिखाया जो मैं दिखाना चाहता था और सबने उसे सच मान लिया, चाहे ऑडियंस हो या घर बैठी जनता। मैंने खुद सबके दिमाग में आइडियाज डाले। हेग सच बोल रहा है या नहीं वो जानने का बस एक ही तरीका था। ये जो टेप रिकॉर्ड हुई है इसे रिवाइंड करके देखना, उससे सब कुछ साफ हो जाएगा क्योंकि कैमरा तो हिप्नोटाइज नहीं होते। टेप को देखा गया तो पता चला कि हेग की बात सच है, असल में कुछ हुआ ही नहीं था। हेग सजेशंस देता रहा और सभी उसे इमेजिन करते रहे, सभी हेलुसिनेट कर रहे थे। कैमरा ने सब कुछ साफ कर दिया, वो बस इमेजिनेशन थी। जैक ने ऑडियंस से पूछा कि किस किस ने वर्म्स नहीं देखे थे, तो ऐसे भी कुछ लोग थे जिन्हें कुछ भी नहीं दिखा, वो हिप्नोटाइज हुए ही नहीं थे क्योंकि उन्होंने ध्यान ही नहीं दिया। हेग ने तो अपना पॉइंट प्रूव कर दिया, अब क्या जून ने भी सेम यही ट्रिक अपनाई थी? वो जानने के लिए भी टेप को रिवाइंड करना पड़ेगा, सारा सच सामने आ जाएगा। पर जून वहाँ से निकलना चाह रही थी, उसे लिली को और तकलीफ़ नहीं देनी, लेकिन लिली ने खुद ही उसे रोक लिया। फिर जून वाले सेशन की टेप को प्ले किया गया तो उसे देखकर हेक के भी होश उड़ गए, क्योंकि उसमें सेम वही दिख रहा था जो जनता ने देखा था। यानी कोई हिप्नोसिस नहीं हुआ था। जून ने सच में डीमन को बुलाया था, ये तो साफ़ हो गया। पर टेप के अंदर एक ग्लिच थी जिसके बीच में जैक को कुछ दिख गया। स्लो करके देखा तो उसमें दिखाई दी मैडलिन की आत्मा, जिसने जैक के कंधे पर हाथ रखा हुआ था। आत्मा तो एकदम प्योर है, लेकिन शक्ल देखकर लग रहा है कि काफ़ी दर्द में है। बस ये देखकर जैक पूरी तरह सुन हो गया, वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था। तभी लिली को भी कुछ होने लगा। उसकी बॉडी के आसपास बिजली दिखाई दे रही थी। जैक ने उसे टच किया तो करंट लगा। तभी पूरे स्टूडियो की लाइट्स फ्लिकर होकर बंद हो गई और जब फिर से ऑन हुई तो ऑन होने से पहले हमें मैडलिन दिखाई दी बस एक पल के लिए। फिर जब लाइट ऑन हुई तो लिली का हाल भयानक हो चुका था। ऐसा लग रही थी जैसे कोई प्रोजेक्शन है, यानी इस दुनिया में दूसरी दुनिया से जुड़ चुकी है। उसके दोनों हाथों से बिजली कनेक्ट हो चुकी थी। एक आ रही थी ऊपर सीलिंग से और एक मॉनिटर में से। ऐसा लग रहा था जैसे दोनों उसे खींच रही है। बस इसी बीच उसका सर बीच में से फट कर खुल गया और अंदर से आग जैसी ब्राइट लाइट निकलने लगी। ये देखकर वहाँ पर भगदड़ मच गई। गस उसे गॉड के नाम से डरा रहा था तो उसने अपनी पावर से गस के सर को ट्विस्ट करके उसे मार डाला। इसने हेक को बोला था कि कहीं मेरा सर तो नहीं घुमा दोगे, वैसे ही इसकी मौत हुई। फिर जून अपना लॉकेट लेकर सामने आई तो उसने लॉकेट खींचकर उसे हवा में लटका दिया। फोर्स इतनी ज़्यादा थी कि जून का गला ही कट गया। फिर उसने जैक को दूर फेंक दिया और अब तो हेक भी बिलीवर बन चुका था। उसने अपना चेक निकाला तो डीमन ने एब्राकाडेब्रा बोलकर चेक गायब कर दिया। इसके बाद हेक को जला डाला, बाहर से नहीं, अंदर से। इसी बीच लियो आकर जैक को पीछे ले गया। फिर डीमन ने कैमरा अपनी तरफ़ खींचा तो स्क्रीन स्टैटिक हो गई और उसमें हमें दिखाई दिया डीमन का फेस जो कि स्क्रीन से बाहर निकल रहा था और तभी ब्रेक आ गया। फिर जब ब्रेक खत्म हुआ तो जैक ने खुद को शो में पाया और सब कुछ एकदम नॉर्मल था। जल्दी वो समझ गया कि वो पुराने एपिसोड्स को फिर से जी रहा है, बल्कि शो के अंदर फंस चुका है। वो घर बैठी जनता को बोल रहा था कि टीवी बंद कर दो। तभी वो उस मोमेंट में पहुँच गया जब उसने पाँच साल की डील साइन की थी। रिपोर्टर ने पूछा था कि यहाँ तक आने के लिए क्या सेक्रीफाइस किया तो चैनल का ओनर बोलता है कि जैक का सबसे बड़ा सेक्रीफाइस तो अभी आने वाला है। फिर द ग्रोव के दो मेंबर्स आए और जैक को ले गए डियाबो के पास। वो स्केलेटन और डेविल कॉस्ट्यूम वाले दोनों भी यहाँ पर मौजूद हैं। इससे पता चलता है कि द ग्रोव भी अब्रैक्सस की ही वर्शिप करता है और इसी तरह जैक पहले भी उससे मिला था लंबे पेड़ों के बीच। डियाबो ने आउल मास्क पहने एक पर्सन के सामने जैक को कुछ पिला दिया। आउल की इस कल्ट में काफ़ी इंपॉर्टेंस है, शायद ये अब्रैक्सस का ही सिंबल है। हमने चर्च में भी देखा था, ग्रुप में भी आउल मास्क पहनते हैं, जैक के शो का नाम भी नाइट आउल्स है और लोगों में भी आउल है।
ड्रिंक पीते ही सामने बेड पर उसे लेटे हुए दिखाई दी मैडलिन। यहाँ पर कंफर्म हो जाता है कि शो की सफलता के बदले जैक ने मैडलिन को सैक्रिफाइस किया था। हालांकि जब ये जंगल में सेरेमनी कर रहा था तब इसे ये बात नहीं पता थी कि वो मैडलिन को सैक्रिफाइस करेंगे। और अब्रैक्सस तो यही बताता है कि बस आपकी इच्छाएं हैं, इच्छाओं को पूरा करते जाओ, दुनिया में और कुछ नहीं रखा। और इच्छाएं पूरी करने की वो कीमत भी लेता है। वही पास में वो डैगर रखा था। मैडलिन कहती है कि मुझे इस पेन से छुटकारा दे दो, और कुछ तो जैक कर नहीं पाया तो मैडलिन की आखिरी इच्छा उसने पूरी कर दी, डैगर से उसे मार डाला। तभी वो होश में आ गया और होश में आते ही उसके होश उड़ गए, क्योंकि डैगर से उसने मार दिया लिली को। स्टूडियो पूरा खाली है पर उन तीनों की लाशें वहीं पर पड़ी हैं। जैक पूरा शॉक में है, उसे समझ नहीं आ रहा कि ये सच है या फिर इमेजिनेशन। खुद को होश में लाने के लिए वो बोल रहा था हेग वाली line, dreamer here awake. Hague ने बोला था तो सब ठीक हो गया था, लेकिन अब नहीं हो रहा, क्योंकि ये कोई हेलुसिनेशन नहीं बल्कि सच है। पुलिस सायरन से पता चला कि पुलिस आ चुकी है, क्योंकि ये सब लाइव चल रहा है। यहीं पर टेप खत्म हो गई, यानी ये मूवी। इसकी एंडिंग इतनी ज़्यादा ट्विस्टेड है कि लोग रोज नई नई थ्योरी बना रहे हैं और एंडिंग के दम पे ही ये मूवी चल रही है। लेकिन एंडिंग समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि मूवी में चल क्या रहा था, उससे एंडिंग भी क्लियर हो जाएगी। इस चैनल पे आए हो तो वो जवाब भी मिलेंगे जो कहीं नहीं मिलने वाले। तो एकदम स्टार्टिंग पे चलते हैं। जैक एक रेडियो होस्ट था, फिर उसने द ग्रोव ज्वाइन किया जिसमें अब्रैक्सस की वर्शिप होती थी। हालांकि जैक ये बात नहीं जानता था। उस ग्रुप में सारे एलीट लोग थे, या कहूँ कि वो लोग थे जिन्हें किसी भी कीमत पर अपनी इच्छाएं पूरी करनी थी। इसी तरह वो सब एलिट बने। यूबीसी चैनल का मालिक भी उसी ग्रुप में था। उसका चैनल गिर रहा था तो चैनल को उठाने के लिए उसने पिछले होस्ट को सैक्रिफाइस कर दिया। फिर एक नया शो बनाया नाइट आउल्स। नाइट आउल्स कौन थे? उस ग्रुप के मेंबर। शो के अंदर होस्ट रखा जैक को, क्योंकि जैक भी अब्रैक्सस को अपनी सोल ऑफर कर चुका था और एक बार जिसने सोल दे दी उसे अब्रैक्सस के मुताबिक ही चलना पड़ता है। सब कुछ अच्छे से प्लान किया जाता है, कौन किस पोस्ट पे बैठेगा, कौन क्या करेगा, वो सब। यूबीसी चैनल तो पूरा सैटेनिक बन चुका था। मूवी ऑफ द वीक थी हेल अब्रैक्सस। बड़े सॉफ्टली जनता को सब कुछ फीड किया जा रहा था। पर मेन बात यह है कि जब शो शुरू हुआ उसी सेम टाइम में अब्रैक्सस का चर्च बनाया गया। अब्रैक्सस का प्रचार करना था जो हर तरह से किया जा रहा था। चैनल तो कर ही रहा था पर मोटिव और भी बड़ा था। ये सब छोटी छोटी चाल थी एक बड़े स्टेप की तरफ। चैनल पे इन्फ्लुएंस जमाना, जैक को प्लांट करना, ये एक लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट थी। फिर अगले साल जैक ने पांच साल की डील साइन कर ली। वो डील सिर्फ चैनल की नहीं थी बल्कि ग्रुप की भी थी। जैसा कि मैंने कहा सब कुछ प्लान किया जाता है, तो अब्रैक्सस के प्रचार के लिए एक मेन चीज प्लान की गई थी, वो थी ये डील। पांच साल तक जैक का यूज करना था, फिर आखिर में उससे एक मेन काम करवाना था, पर जैक को बनना था नंबर वन। ये इच्छा पूरी करने के लिए उसने एक और सेरेमनी की जिसके बदले अब्रैक्सस ने क्लेम कर लिया उसकी वाइफ मैडलिन को। धीरे धीरे बीमारी उसे खा गई, यानी मैडलिन की सोल भी अब्रैक्सस की हो गई। अब आप सोचोगे कि सैक्रिफाइस तो हो गया पर जैक नंबर वन तो बना नहीं। अरे बन तो गया, आखिर में बन गया था ना। अब्रैक्सस इच्छाएं पूरी करता है, पर कब करेगा वो उसकी मर्जी है। यही तो सारा खेल है लोगों को फंसा कर यूज करने का। इच्छा तो पूरी हो गई, पर कुछ देने के बदले अब्रैक्सस ने बहुत कुछ ले लिया, वो आगे समझाता हूँ। फिलहाल आप ये समझो कि नंबर वन बनने की इच्छा जैक की इसलिए भी पूरी नहीं हुई क्योंकि उसने डील तोड़ दी थी, ग्रुप के आदेश का उल्लंघन किया था। मैडलिन के मरने के बाद वो अचानक से एक महीने के लिए गायब हो गया था और इसकी कीमत उसे भारी चुकानी पड़ सकती थी, इसलिए वापस भी आ गया। गायब होने से पहले जो आखिरी एपिसोड था मैडलिन वाला, वो हाईएस्ट रेटेड एपिसोड बना था। तो अगर जैक एक महीने के लिए गायब ना होता तो क्या पता नंबर वन भी बन जाता। गलती उसने खुद की थी। फिर उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने वाला था तो उसने ये ऑकल्ट वाला एपिसोड प्लान किया ताकि चैनल उसे ना निकाले या फिर ग्रुप, क्योंकि निकालने के बाद शायद वो खत्म ही कर देते होंगे। लेकिन उस एपिसोड में जैक चाहे कितनी भी रेटिंग्स ले आता उससे कोई फर्क ना पड़ता, क्योंकि पांच साल के डील का अंत पहले से तय था। एक बड़ा काम बैकग्राउंड में और बहुत कुछ चल रहा था। शो के साथ साथ जो चर्च बना था वो तीन साल के अंदर ही खत्म हो गया। चर्च का लीडर डियाबो अपने सभी फॉलोअर्स को लेकर जल गया, लेकिन आत्मा उन सब की पहले से अब्रैक्सस के पास थी, इसलिए मौत का उन्हें कोई डर ही नहीं था। असल में वो चर्च इरेलीवेंट था, असली काम तो ग्रोव में होता था और चर्च से ज्यादा इंपॉर्टेंट था जैक का शो। चर्च बनाना और फिर उसे नष्ट करना ये भी प्लान का पार्ट था, क्योंकि चर्च के जल जाने के बाद भी प्लान जीवित था, जिसकी मेन कड़ी थी लिली। सब मर गए पर लिली जिंदा बच गई उसी प्लान के तहत। उसकी बॉडी एक वेसल थी जिसमें अब्रैक्सस भी आ रहा था और मैडलिन भी। मैडलिन भी अब्रैक्सस का ही मोहरा थी, उसकी आत्मा अब्रैक्सस के कब्जे में थी। फिर ये मेन कड़ी यानी लिली किससे जाकर जुड़ी? डॉक्टर जून से, वो भी पुलिस के थ्रू। अगर लिली पुलिस को ना मिलती तो जून से जाकर कैसे मिलती, या फिर ये कहूँ कि जून की जिम्मेदारी कैसे बनती। इससे साफ हो गया कि चर्च बस दिखावटी था, उसे मिटाना पहले से प्लान में था। तभी तो डियाबो खुलकर मीडिया के सामने आकर सब कुछ बताया करता था, सब कुछ डिसीविंग था। अब जून का इस प्लान में क्या रोल? जब लिली जून से मिली उसी सेम टाइम मैडलिन मर गई, यानी मैडलिन को मारना भी इस बड़े प्लान का पार्ट था, क्योंकि फिर जैक को मिलवाया गया डॉक्टर जून से। कुछ इस तरह जैक भी मेन कड़ी से जुड़ गया, यानी जैक का डाउनफॉल भी जानबूझकर करवाया जा रहा था ताकि वो डेस्परेट होकर एक और सेरेमनी करे और अब्रैक्सस उसकी वाइफ को क्लेम कर ले। फिर जो वाइफ की जगह खाली हुई उसे फिल करेगी जून, जिसके साथ होगी लिली यानी अब्रैक्सस। फिर डेस्परेशन में आया वो स्पेशल एपिसोड जिसमें फीचर हुआ खुद अब्रैक्सस। जून को लिली मिली, तभी जून ने वो किताब लिखी और उस किताब की प्रमोशन के लिए वो पहुंची शो पर अब्रैक्सस को साथ लेकर। ये था छह साल लंबा मास्टर प्लान अब्रैक्सस को लाइव टीवी पर लाने का, क्योंकि जैसा कि हेग ने बताया था अब्रैक्सस एक शोमैन है, उसे ऑडियंस चाहिए। ऑडियंस उसे मिली जैक के शो पर, जिसे चालू किया था छह साल पहले स्पेशली इसी दिन के लिए। और ऑडियंस से मेरा मतलब है पूरे देश की जनता, जो एपिसोड एंड होते होते टीवी से चिपक चुकी थी, क्योंकि एपिसोड में इतना कुछ हो रहा था। स्टार्टिंग हुई थी क्रिस्टू से, जब मैडलिन की आत्मा उसके दिमाग पर हावी हो रही थी। मैडलिन की आत्मा ये सब करके एपिसोड की हाइप बढ़ा रही थी ताकि जब अब्रैक्सस आए तो उसे बहुत बड़ी ऑडियंस मिले। अब आपके मन में दो सवाल आएंगे, छह साल का लंबा वेट क्यों किया और मैडलिन की आत्मा सेट पर कैसे आ गई? दोनों का जवाब एक ही है, हैलोवीन। क्रिस्टो ने बताया था कि हैलोवीन की रात में दूसरी दुनिया के दरवाजे खुल जाते हैं। जो कोई अभी हाल ही में मरा था, उसकी आत्मा के पास ये रात आखिरी मौका होती है किसी भी अधूरे काम को पूरा करने का। कुछ इस तरह मैडलिन की आत्मा आई थी और छह साल का वेट भी इसलिए किया गया क्योंकि जैक का शो वीकेंड पर नहीं आता था और छह साल में जितनी भी हैलोवीन थी वो सारी वीकेंड पर आ रही थी। छह साल बाद ये हैलोवीन आई मंडे को। आप चाहो तो गूगल पे भी सर्च कर सकते हो। 1977 में हैलोवीन मंडे की थी, जिस रात ये शो हुआ। इतनी ज़्यादा एक्यूरेट है। और सारी कड़ियाँ आपस में मिल गई। वो खास दिन आ गया। फिर डेस्परेट जैक ने एब्रैक्सस को बुलवाया, यानी जून के थ्रू उसके लिए दरवाज़ा खुलवाया। फिर अब्रैक्सस वापस गया ही नहीं। उसे मास्टर प्लान को अंजाम देना था। वो क्या था, उसे जानते ही एंडिंग समझ जाओगे। आखिर में अब्रैक्सस खुल के सामने आ गया। उसने गस, जून, हेग तीनों को मार डाला, पर जैक को क्यों नहीं मारा? फिर जैक किसी अलग ही दुनिया में पहुँच गया, जहाँ पर उसने मैडलिन को मारा उस डैगर से, लेकिन असल में उसने मारा था लिली को, यानी वो हिप्नोटाइज था। हिप्नोटाइज किया था अब्रैक्सस ने, इसका प्रूफ भी है। जब हेग ने सबको हिप्नोटाइज किया था, तब उसने चुटकी बजाकर अपने हिप्नोटिज्म को खत्म करना चाहा था, लेकिन हुआ नहीं था। जब उसने ड्रीमर हेयर अवेक बोला, तब हुआ था। इससे पता चलता है कि हिप्नोटिज्म उसका नहीं चल रहा था, बल्कि अब्रैक्सस का चल रहा था, जो कि इस दुनिया में आ चुका था जून के सेशन में। तभी तो लिली हंस रही थी, यानी अब्रैक्सस हंस रहा था। उसने अपनी मर्ज़ी से हिप्नोटिज्म खत्म किया और हेग को लगा के उसने किया, जबकि हेग की हालत खुद खराब हो चुकी थी, उसके बस में था ही नहीं कुछ। अब्रैक्सस वशीकरण का मास्टर है। एंड में जो कुछ हमने देखा वो असल में हुआ ही नहीं। हम भी हिप्नोटाइज थे जैक की तरह, जैसे हेग की बारे में थे। वो हम हमें भी दिखे थे ना, ऑडियंस भी हिप्नोटाइज हुई थी उस टाइम, वैसे ही आखिर में हुई, समझे। अब्रैक्सस ने किसी को नहीं मारा, वो खुद किसी को नहीं मारता। उन तीनों को जैक ने मारा लाइव टीवी पर, तभी तो पुलिस पहुँच गई इतनी जल्दी। असल में हुआ ये था, जब जैक ने टेप के अंदर मैडलिन की आत्मा को देखा था, तब वो सुन हो गया था और तब उसने कुछ ऐसा किया था। ये सिग्नल था कि वो हिप्नोटाइज हो चुका है, यानी अब्रैक्सस के वश में है और उसके साथ सभी देखने वाले भी, यानी हम भी। फिर जो कुछ भी हुआ वो सब हमें सजेस्ट किया गया कि ऐसा हुआ तो वैसा ही हमने देखा, जबकि असल में अब्रैक्सस ने जैक के हाथों उन तीनों को मरवाया और आखिर में मरवाया लिली को। लिली को मरते हमने भी देखा। यही था मास्टर प्लान। जैक ने एक बच्ची को सैक्रिफाइस कर दिया उसी डैगर से, और जो कोई भी सैक्रिफाइस देख लेता है वो अब्रैक्सस के वश में हो जाता है, यानी अब्रैक्सस की उस तक पहुँच हो जाती है। याद है ना? तो इस सैक्रिफाइस के बाद अब्रैक्सस की पहुँच कहाँ तक हो गई? पूरे देश तक। पूरा देश ये एपिसोड देख रहा था। वो सब अब्रैक्सस के वश में हो गए। जो हेलुसिनेशन हमें दिखाई गई उसमें भी डीमन टीवी से बाहर आ रहा था। ये भी क्लियर साइन था कि आगे क्या होने वाला है। अब्रैक्सस टीवी के थ्रू सबके घरों तक पहुँच गया। वैसे भी लिली जब से आई थी तब से कैमरा में ही देख रही थी। मेन मोटिव यही था। ये थी छह साल लंबी प्लानिंग जिसमें जैक बस एक मारा था। आखिर में इच्छा तो उसकी पूरी हो गई, लेकिन किस कीमत पर? समझ गए एंडिंग, बल्कि पूरी मूवी।
दो मूवी हो गई पैरेलल, एक जो दिखाई गई और एक जो नहीं दिखाई गई। पूरी दुनिया इसकी एंडिंग समझने के लिए पागल हो रही है। अगर मैं इंग्लिश में वीडियो बनाता तो डायरेक्टर्स भी शाबाशी देते, कोई भी डिकोड नहीं कर पाया अब तक, पर मेरा तो आपको पता ही है, एंडिंग समझ में आ गई तो और चीजों पे भी बात कर लेते हैं। इसकी एंडिंग बस इमेजिनेशन थी, वो कंफर्म करना भी सिंपल था। जैसे जून और हेग के सेशन को रिवाइंड करके देखा गया, वैसे इसे देखना था, सब कुछ साफ हो जाता। लेकिन ऐसा नहीं किया गया क्योंकि एक तो एंडिंग ऐसी रखनी थी और दूसरा ये मूवी अपने प्रेमिस पर नहीं टिकती। इसका प्रेमिस है फाउंड फुटेज। उस एपिसोड की टेप मिली है जिसमें पूरा लाइव एपिसोड है और साथ में बिहाइंड द सीन फुटेज है। लेकिन इस प्रेमिस को मूवी अपने हिसाब से बार बार छोड़ रही थी, जैसे कि बिहाइंड द सीन फुटेज भी उन्हीं कैमरास की होनी चाहिए जो शो को रिकॉर्ड कर रहे थे, ब्रेक के बीच की फुटेज। लेकिन हमें दिखाया क्या गया, बैक स्टेज की सारी बातचीत, कैमरा कैसे घूम रहा था जैक के साथ साथ, और क्या कैमरा के सामने सारी सीक्रेट बातें बोली जा रही थी कि क्रिस्टो मर चुका है, बैरी एक पेड एक्टर है। कुछ इस तरह डायरेक्टर्स ने बार बार प्रेमिस को छोड़ा और सोचा कि किसी को पता थोड़ी चलेगा, यहाँ सब पता चल जाता है। इसके अलावा एक एरर ये है कि हिप्नोटाइज तो वो जनता हुई थी जो लाइव देख रही थी, हम तो रिकॉर्डेड टेप देख रहे थे ना, तो हमें तो पहले से वही दिखना चाहिए जो हेग की टेप को रिवाइंड करके दिखा कि नहीं, टेप ही तो देख रहे थे हम। रिकॉर्डेड टेप उन्होंने देखी तो उन्हें सच दिखा, पर हम भी तो रिकॉर्डेड टेप देख रहे थे। इसी लॉजिक से एंडिंग भी हमें ओरिजिनल दिखनी चाहिए थी जो असल में रिकॉर्ड हुआ था। ये बात मेरे पल्ले नहीं पड़ रही। फिर आखिर में मूवी ने एक और बार प्रेमिस छोड़ा जब हमें जैक की हेलुसिनेशन दिखाई गई। हम तो टेप देख रहे थे ना, आखिर में तो टेप ही खत्म हुई थी। इसी वजह से ये मूवी कंफ्यूजिंग है। इसके अलावा कुछ डिटेल्स और थी। मेडलिन की आत्मा टेप के अंदर दिखाई दी, लेकिन इससे पहले भी वो कई बार दिख चुकी थी, कभी मिरर्स में कभी मॉनिटर्स में कई बार दिखी। वो पहले से सेट पर मौजूद थी, बिजली के रूप में वही ट्रैवल कर रही थी, तभी बार बार ग्लिच दिखाई दे रही थी, दूसरी दुनिया से इस दुनिया में आ रही थी तब, क्योंकि हैलोवीन की रात उसके लिए दरवाजा खुला हुआ था। स्टार्टिंग में मेडलिन की फोटो जो कवर पे दिखाई गई थी उस पर लिखा था द गुड बाय गर्ल। ये तो एक्सप्लेन करना बनता ही नहीं। आखिर में जाकर जैक ने उसे गुड बाय बोला था। नाइट हाउस का जो लोगो था वो आखिर में सच हो गया। एब्राक्सस की पूरे शहर पे नजर हो गई, सब उसकी रीच में है, जब चाहे जिसे चाहे वो यूज कर लेगा। मैंने पूरी मूवी आपके लिए सिंप्लीफाई कर दी, फिर भी ढेर सारे सवाल आपके मन में आएंगे तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो, आपस में डिस्कस करके जवाब मिल जाएंगे। और अगर आप कुछ और ऐड करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। बाकी एंडिंग पहले से फोर शेडो कर दी गई थी। लियो ने जैक को बोला था कि अगर मेडलिन होती तो यही बोलती कि जा जैक, सब कुछ चित कर दे। आखिर में उसने सब कुछ चित कर दिया। खैर अब बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। बजट इसका नहीं पता, पर कमाई इसने की 11.1 मिलियन डॉलर्स की। 24 मार्च 2024 संडे के दिन इसने कमा लिए थे छह लाख छियासठ हजार छह सौ छियासठ dollars, triple six triple six. Box office figures थोड़े बहुत मैनिपुलेट किए जा सकते हैं, ये भी मार्केटिंग में काम आया। मूवी बेस्ड है न्यूयॉर्क में, लेकिन शूट हुई है मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में। हैलोवीन में ये मूवी बेस्ड है और हैलोवीन के ही दिन इसकी दो फिल्म फेस्टिवल्स में स्क्रीनिंग हुई थी, मुंबई फिल्म फेस्टिवल और ब्रिस्बेन इंटरनेशनल में। ये लिली यानी कि इंग्रिड टोरेली की डेब्यू फिल्म है। जो मिस्टर रेगल्स था वो दी एक्सॉर्सिस्ट के कैप्टन हाउडी का रेफरेंस था। इस फिल्म के अंदर आपने वर्म्स वाला एक सीन देखा। 1971 में एक मूवी आई थी the night Evelyn came out of the grave. इस फिल्म के पोस्टर में वही सेम फॉन्ट यूज हुआ है जो उस फिल्म के पोस्टर में था और उस पोस्टर के ऊपर टैगलाइन लिखी है the worms are waiting. Jack का शो भी 1971 में स्टार्ट हुआ था, तो क्या वर्म्स तभी से वेट कर रहे थे? स्टीफन किंग ने इस मूवी की काफी तारीफ की जिससे इसे बूस्ट मिला। ऐसी दी इविल डेड की भी की थी। इस मूवी के साथ एक कंट्रोवर्सी भी हुई थी एआई को लेकर। ब्रेक के बीच में जो कार्ड्स आ रहे थे वो एआई से बनाए गए। इतनी सारी कंपनीज ने मिलकर ये मूवी बनाई, लेकिन एक ग्राफिक डिजाइनर उन्हें मिला नहीं। इसी बात की कंट्रोवर्सी थी कि एआई सबकी नौकरी खा जाएगी, वो वाला सीन है। यूबीसी का जो लोगो था वो मिलता है एबीसी के लोगो से, अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी। ऑस्ट्रेलिया का नेशनल टीवी नेटवर्क भी एबीसी है। आयन ब्लिस को किसी दूसरे रोल के लिए हायर किया गया था, पर जब ओरिजिनल एक्टर लास्ट मिनट पे छोड़कर चला गया तब उन्हें हेक का रोल मिला। चार दिन में रोल की तैयारी की। हेक का कैरेक्टर बेस्ड है जेम्स रैंडी के ऊपर। वो भी पहले एक मैजिशियन थे, फिर बाद में डिबंकर बन गए। वो भी पैसे ऑफर करते थे अगर कोई सुपरनैचुरल पावर्स को प्रूव कर दे तो, पर कोई कर नहीं पाया। कुछ कुछ ऑर्सन वेलेस से भी मिलता है। क्रिस्टो का नाम दो रियल साइकिक्स के नाम से मिलता है, क्रिसवेल और क्रेस्किन। दोनों ही कई बार जॉनी कार्सन के शो में आ चुके। और क्रिस्टो की लुक मिलती है रेवीन से, जो 1970s में ऑस्ट्रेलिया में काफी फेमस थे। जैंडोर डियाबो का कैरेक्टर बेस्ड है चर्च ऑफ सेटन के फाउंडर एंटोन सैंडोर लवे के ऊपर। नाइट हाउस शो बेस्ड है द डॉन लेन शो के ऊपर। और जिन एपिसोड से ये मूवी इंस्पायर्ड है वो है उरी गैलर और डोरिस स्टोक्स वाले। द ग्रोव बेस्ड है बोहेमियन ग्रोव के ऊपर जो कैलिफोर्निया में है। उसके मेंबर्स की लिस्ट में कई बड़े बड़े नाम भी आते हैं, इंक्लूडिंग यूएस के तीन प्रेसिडेंट्स। तो ये थे कुछ अनसुने फैक्ट्स। आई होप आपको पसंद आए वीडियो और एफर्ट अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करना और ऐसी और डिटेल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन हमारी मेन कड़ी जोड़ सके। और ज्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहां आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैंने तो सोचा था कि ब्रह्म युगम की वीडियो पे ही इतनी मेहनत लगी है, पर इसमें तो उससे भी ज्यादा लग गई, पर सैडली रिस्पॉन्स वैसा नहीं मिलने वाला। खैर आप कमेंट कर दोगे तो मेरे लिए वही बहुत है। बाकी मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।